हेलो, गुड मॉर्णिंग दिवर्ज, मैं पहले ही आपको मोडल पार्ट वर्ण पढ़ा चुका हूँ, आज मैं मोडल अग्योलरी का पार्ट टू आपको पढ़ाने जा रहा हूँ, आप फिर से हमारा यह वीडियो बार बार देखना और दोनों मिला करके अगर आप याद कर लेते हो, तो आप अपने परिक्षा में जरूर इस चक्तर से पूछे वर जाने वाले प्रस्न को सही सही उत्तर दोगे, तो चले, अब हम मोडल के बागी भाग पर आते हैं, जैसा मैंने पहले आपको चार्ट पढ़ाया है, तो पांचमा मोडल है सैल, सैल का हिंदी होता है गाग एक गी, और सैल का परियोग हम फ्यूजर टेंस में होने वाले ऐसे काम के लिए करते हैं, जो संभावना में होती है, जो होने वाली होती है, और सैल का परियोग सिर्फ हम आई और वी के साथ करते हैं, अर्था सैल का परियोग हम सिर्फ फर्स्ट परसन के साथ करते हैं जैसे I shall do this work, we shall walk hard, I shall make a coin, आप अनिक सारे work बना सकते हैं सेल के बाद दूसरा है सूड, सूड का हिंदी होता है चाहिए सूड का हिंदी होता है चाहिए और सूड का परयोग किसी विवेति को समाने सुझार देने के लिए किया जाता है अथार, आप किसी आदमी को कोई सुझार देते हैं तो असानी से आप सूड के प्रयोग करके work बना सकते हैं जैसे you should read, you should keep silent, you should work hard, यह सथारम सुझार है इसमें कोई seriousness नहीं है तो चलिए सूड के बाद हम आते हैं will विल भी किसी भविश्य में होने वाले काम के लिए किया जाता है विल का भी हिंदी गा, गे और गी होती है आप will का प्रयोग second person और third person के किसी भी subject के साथ कर सकते हैं याद रहे, will का प्रयोग आप समान अर्थों में first person के साथ तभी करेंगे जब कोई determination होगा, जब कोई initiative होगा तो पहले चले, will के प्रयोग करके कुछ उदारन लेते हैं, कुछ वाक्यों बनाते हैं जैसे, you will do this work, you will play a ball, she will do this work, she will play a ball, Ram will write a letter, Mohan will sing a song, they will make a kite आप तरद तरद के वाक्यों बना सकते हैं, जैसे आपको इच्छा होगा, आप वैसे वाक्यों बना सकते हैं चलिए, will के बाद है, उट, उट का हिंदी भी होता है चाहिए, लेकिन उट का प्रयोग हम किसी वेक्ति के इच्छा को दर्शाने के लिए करते हैं अधा, जब की वेक्ति, किसी दूसरे वेक्ति के वारे में अपने इच्छा जाहिँ करता है, तो हाँ पर हम उट का प्रयोग करते हैं उट का प्रयोग, आप किसी भी सब्जेक्ट के साथ कर सकते हैं इसमें कोई person का bond नहीं है, इसमें किसी नियम का पालन आपको नहीं करना है, आप जिस subject के साथ चाहे उठ का प्रयोग असानी से कर सकते हैं, जैसे you would be a king, आपको एक राजा होना चाहिए, you would be a singer, आपको एक गायर होना चाहिए, you would be the prime minister, आपको पर्धानमत्री होना चाहिए, अच्छा अच्छा जाहिए करते हैं, we have good will, we have no evil thought for him, तो चलिए, अब उठ के बाद हम आते हैं, need में, need का हिंदी अर्फ होता है, आपसक्ता या जरूरत, need का प्रयोग भी हम किसी बेखती के या अपनी अपसक्ता को दर्शाने के लिए करते हैं, जैसे I need a pen, I need a car, I need a box, I need need food, need के बाद आता है, must, must का हिंदी होता है, आवस, अर्थार जब आपको किसी बेखती को सक्त निर्देश देना हो, अर्थार ऐसी सुझाव, जो उसको करना ही चाहिए, उसे करना ही चाहिए, हर हाल में उसे पालन करना चाहिए, अगर वो ऐसा नहीं करता है, तो उसके he must do this work, he must work hard, he must take medicine, ऐसे सैक्लो आका बना सकते हैं, जिससे must का भाब का जाहिर हो सकता है, must के बाद हम आते हैं, dare, dare का प्रयोग हम किसी बेखती के साहस या हिम्मत को दर्चाने के लिए करते हैं, जैसे, you dare not touch fire, तुम्हें आग सुने की हिम्मत नहीं है, you dare not clear snake, तुम्हें साप मारने की हिम्मत नहीं है, you dare not fight with a line, तुम्हें सेर से लएने की हिम्मत नहीं है, dare के बाद हम आते हैं, used to, used to का हिन्दी होता है, आदर, और ऐसी आदर, जो इंसान की बुरा habit के दर्चाता है, used to का प्रयोग करते हैं, जैसे, you used to drink, you used to gamble, you used to tell a life, इस तरह के कोई भी किसी भी बुरी habit को दर्चाने के लिए आप used to का प्रयोग कर सकते हैं, used to के बाद आता है, out to, जिसका मतलब होता है, कर्तब या दायूद, अगर किसी बेक्ति के संबन्द में, आपको ऐसे वाक बनाना है, जिससे उस बेक्ति की कर्तब या दायूद का प्रयोग करेंगे, जैसे, you out to respect your parents, you out to serve your parents, you out to faithful for your country, इस तरह से आप सेक्ड़ोग बना सकते हैं, Dear students and viewers, मुझे आसा है, आप ममारा इस clip को देर करके, इस video को देर करके, जरूर लाव उठाएंगे, और मेरा चैनल को सब्सकाइब करेंगे, जिससे मेरा चैनल सबसे पहले आपके पास में पहुंचेगा, दन्यवाद.